नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है आप जहां भी हैं वहां पे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे और खूब सारे मज़े कर रहे होंगे। आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करने वाले हैं हिंदी व्याकरण की, जो हमारी श्रृंखला चल रही है इस समय कक्षा सात के लिए, उसके अंतर्गत आने वाले अध्याय तीन की, जिसका शीर्षक है संधि। हम संधि के बारे में जानेंगे, जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं क्या? जॉइनिंग। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, हमने क्या पढ़ा पहले अध्याय में, दूसरे अध्याय में? वर्णों के बारे में जाना, भाषा के बारे में समझा था, है ना? तो हम ये भी जानते हैं कि वर्णों से मिलकर के शब्द बनते हैं और शब्दों से मिलकर के वाक्य बनते हैं और फिर वही वाक्य जो है वो भाषा का आधार बनते हैं। मैं जो भी आपसे कह रहा हूँ हिंदी भाषा में इस समय कह रहा हूँ, और ये सारी की सारी जो भाषा मैं आपके सामने व्यक्त कर रहा हूँ, अपने विचारों की अभिव्यक्ति है, ये मैं वाक्यों के रूप में कर रहा हूँ। तो जब हमने देखा कि वर्णों से मिलकर शब्द बन रहे हैं, तो जब दो वर्ण आपस में मिलते होंगे तो उनसे कोई ना कोई विकार उत्पन्न होता है, कोई ना कोई ध्वनि प्रकट होती है और वो शब्द बनती है। तो क्या उस ध्वनि के उत्पन्न होने पर, उन दो शब्दों के मिलने पर कोई फ़र्क पैदा होता है, कोई अंतर आता है उनके उच्चारण में? और अगर आता है तो वो उच्चारण किस प्रकार से किया जा सकता है? इनकी सारी संभावनाओं को हम संधि के अंतर्गत पढ़ते हैं। संधि का मतलब सामान्य अर्थों में होता है क्या? जोड़ना, यानी इंग्लिश में उसे कह रहे हैं हम जॉइनिंग। तो ये अध्याय पूरा पढ़ने और समझने के बाद में संधि के बारे में ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा जो आपको नहीं बनेगा। मेरा विश्वास कीजिए, इस वीडियो को देखने के बाद में आपको बस एक बार रिवीजन करना पड़ेगा। अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको सिर्फ एक बार अपनी किताब को उठाकर पढ़ना होगा और आपको सारी चीज़ें समझ में अपने आप आ जाएगी, क्योंकि संधि के बारे में सब कुछ आज इस वीडियो में आपका स्पष्ट हो जाएगा। तो चलिए पहले पैराग्राफ से शुरुआत करते हैं, देखते हैं कि पहले पैराग्राफ में क्या दिया हुआ है। यहाँ पे लिखा है, पहला वाक्य पढ़ता हूँ, बोलने की प्रक्रिया में द्रुत उच्चारण में एक के बाद एक में आने वाली दो ध्वनियों वर्णों में परस्पर निकटता होती है। इसका मतलब ये है कि जब भी हम कुछ बोलते हैं, कोई शब्द हमारे मुंह से निकलते हैं, तो यह द्रुत उच्चारण होता है। द्रुत उच्चारण का मतलब क्या है कि एक के बाद एक जो ध्वनियाँ हम निकालते हैं ना, लगातार निकालते हैं, तो इसमें जितने भी वर्णों का उच्चारण हम कर रहे हैं, जिनसे मिलकर के शब्द बने हुए हैं, वो उनमें आपस में हमें कोई ना कोई निकटता प्रतीत होती है। और आगे हमसे यही कहा जा रहा है कि प्रत्येक वर्ण का उच्चारण स्थान जो है वो निश्चित है। जब हमने वर्णों को पढ़ा था तो हमने ये बात बहुत अच्छे से समझी सीखी थी कि कंठोष्ठ व्यंजन क्या होते हैं, तालव्य व्यंजन क्या होते हैं, दंतोष्ठ व्यंजन क्या होते हैं। हमने ये जाना था कि जो हमारी हिंदी भाषा है वो वैज्ञानिक भाषा है। अलग-अलग वर्णों का उच्चारण स्थान हमारे मुंह में अलग-अलग है। उदाहरण के लिए जब हम क ख ग घ बोलते हैं तो कंठ का प्रयोग होता है, जब हम प फ ब भ बोलते हैं तो होठ का प्रयोग हो रहा है। इसीलिए यहाँ पे लिखा है ना कि उच्चारण स्थान निश्चित है हर वर्ण के लिए, और इसीलिए यह निकटता एक विशेष रूप में हमें दिखाई देती है।
पूर्व पद की अंतिम ध्वनि, यानी जो शब्द हम पहले बोलते हैं उसकी अंतिम ध्वनि और जो दूसरा बोलते हैं उसकी प्रथम ध्वनि में परस्पर विकार संबंधी प्रक्रिया होती है और इसे ही हम क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। मान लीजिए आपने दो शब्द बोले, एक शब्द आपने बोला क्या, नर, और एक शब्द आपने बोला ईश, ये दो शब्द हो गए। अब इन दो शब्दों को जब आप उच्चारण करेंगे तो जब आप नर बोलेंगे तो नर का जो अंतिम शब्द है वो क्या है, र। र में क्या निकल रहा है, अ निकल रहा है। र बोलिए र, तो र में अ आ रहा है। और दूसरा शब्द क्या है, ईश है। ईश को बोलिए, इसमें प्रथम शब्द क्या है, प्रथम वर्ण क्या है, ई आ रहा है। तो पहले पद का अंतिम वर्ण यानी अ और दूसरे पद का प्रथम वर्ण यानी ई, ये दोनों जब मिलते हैं तो ये जो है विकार संबंधित प्रकृति प्रक्रिया को जन्म देते हैं और इसे ही हम संधि कहते हैं। उदाहरण से आप और अच्छे समझ जाएंगे। संधि होने की वजह क्या है। संधि होने का जो मूल कारण है वो है भाषा प्रवाह। बोलते समय हमें रुकना नहीं है। हम नर ईश बोलें, इससे बेहतर है कि नरेश बोल दें, ये ज़्यादा सरल है। तो भाषा प्रवाह ही जो है वो संधि का मूल कारण है। सरलता से हम अपनी बात को व्यक्त कर सकते हैं संधि करने पर। अब देखिए, शब्द को ले लीजिए या शब्दांशों को ले लीजिए, कुछ उदाहरण यहाँ पे दिए हैं वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसा आप देख रहे हैं ये लिखा है शब्द या शब्दांश, पहला कॉलम है। दूसरा कॉलम है पूर्व पद की अंतिम ध्वनि या वर्ण। तीसरा कॉलम है दूसरे पद की पहली ध्वनि या वर्ण। और चौथा कॉलम है विकार संधि, जो संधि हमें प्राप्त होती है वो। इसके बाद में अब उदाहरणों पर चर्चा करते हैं। जैसे लिखा है नर और ईश, इनको जोड़ दिया तो देखिए नर में अंतिम ध्वनि जो निकल रही है वो अ है, नर, और ईश में जो प्रथम ध्वनि निकल रही है वो है ई, यानी प्रथम वर्ण। अब ये अ और ई जब मिलते हैं तो ये अ ई को एक साथ बोलिए ऐ ऐ ऐ ऐ ऐ, जब जल्दी बोलते हैं तो ये ए हो जाता है। तो कहने का मतलब अ और ई मिलके क्या बनाते हैं, ए बनाते हैं। तो ये दोनों शब्द न और श तो एक जैसे रहेंगे, लेकिन ये अ और ई मिलके ए बना देंगे तो ये हो जाएगा नरेश। तो नर और ईश ने मिलके क्या बना दिया, नरेश। इस तरह से आप संधि का उदाहरण देख सकते हैं। दूसरा उदाहरण दिया है जैसे सत और जन। अब सत में त के नीचे क्या लगा है, हलंत लगा है। इसका मतलब इसके साथ तो कोई भी स्वर जुड़ा हुआ नहीं है। तो यहाँ पे त का उच्चारण बहुत छोटा है, त, तो त में तो अ नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हलंत लगा दिया है, तो ये त को ऐसा ही ले लेंगे। और फिर जन में ज है, प्रथम जो उसका, जब हम ज को बोलते हैं तो सबसे पहले तो ज का ही उच्चारण करते हैं ना, तो ये उसका अंतिम पद का या दूसरे पद का पहला वर्ण हो गया, स्वर हो गया, व्यंजन हो गया ज। तो त आधा और ज ये पूरा जब मिलेंगे तो क्या बनाएंगे, एक आधा ज बनाएंगे और एक पूरा ज बनाएंगे, यानी ज ज ऐसे बनाएंगे। तो ये सत जन मिलके हो जाएगा सज्जन। ठीक वैसे ही होगा जैसे मनः और हर मिलके बना देंगे ओ, क्योंकि ये जो मनः में ह है ये विसर्ग है और हर में ह है, तो विसर्ग और ह मिलके ओ बनाते हैं और ये मनः हर हो जाएगा मनोहर, यानी मन को अपनी ओर हरने वाला, आकर्षित करने वाला। अति में छोटी ई है और अधिक में अ है, छोटी ई और अ मिलके बना देंगे य और ये हो जाएगा अत्यधिक। तो अति अधिक मतलब अत्यधिक है। अब समझिए, यहाँ पे पहले शब्द की अंतिम ध्वनि या वर्ण और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि यानी वर्ण के मिलने से जिस अन्य वर्ण ने यहाँ पे स्थान ले लिया है वह ध्वनियों के मेल से बना हुआ है। अब आपको ये भी स्पष्ट हो गया होगा कि आखिर क्यों हमने यहाँ पे ऐसा कहा था कि संधि होने का मूल कारण भाषा प्रवाह है। आपने देखा, अगर आप किसी को ऐसा बोलें ये तो अति अधिक है, तो इसमें आपको समय ज़्यादा लगा, अति अधिक है, और बोलने में भी थोड़ा सा ऐसा मतलब समय लग रहा है, आपका भाषा प्रवाह इस स्थिति में बना हुआ नहीं रह पाएगा। लेकिन अगर आप अति अधिक की जगह अत्यधिक बोल देंगे तो एक एक झटके में, एक बार में, और पूरा शब्द आपने एक ही बार में उच्चारित कर दिया, बीच में बिना पॉज लिए, है ना। तो इससे क्या हुआ, इसका क्या मतलब निकला, रुकावट कम पैदा हुई, वर्णों का उच्चारण करते समय मुंह से निर्बाध रूप से हवा प्रकट हो रही है, और इसीलिए यहाँ पे धारा प्रवाह भाषा जो है आप बोल पाएंगे। तो संधि इसलिए भी आवश्यक है। अब आपसे कहना आपको कहना पड़े नर ईश तो कैसा लगेगा, लेकिन वही नरेश बोल दें आपने, एकदम से बोल दिया नरेश, तो ज़्यादा आसानी से आपने बोल दिया। तो ये संधि की महत्ता है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि ठीक है, आपको संधि समझ में आ गई है, परिभाषा दीजिए संधि की, तो आप क्या परिभाषा देंगे मुझे? आप कहेंगे ध्वनियों की परस्पर निकटता के कारण इनके आपसी मेल से उत्पन्न विकार को ही संधि कहते हैं। एकदम सरल परिभाषा है, ठीक है। संधि के कुछ प्रकारों को अगर हम ध्यान से समझ लेंगे तो उससे ये होगा कि उदाहरणों की अधिकता होने की वजह से चीज़ें और ज़्यादा स्पष्ट हमारे सामने हो जाएगी। तो ठीक है, एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हमारे सामने है एक चार्ट जिसमें हमें संधि के भेद बताए गए हैं। अब इसको किस तरह से हमारे सामने प्रस्तुत किया है कि संधि के तीन भेद हैं, एक है स्वर संधि, एक है व्यंजन संधि और एक है विसर्ग संधि। अब ये जो स्वर संधि है इसमें स्वर और स्वर आपस में मिलेंगे, ये बात आप याद रखेंगे। जो व्यंजन संधि है उसमें व्यंजन व्यंजन मिलेंगे, व्यंजन स्वर मिलेंगे और स्वर और व्यंजन मिलेंगे। अब आप कहेंगे व्यंजन से स्वर मिले या स्वर से व्यंजन दो बार क्यों लिखा है? तो दो बार इसलिए लिखा है कि ऐसा हो सकता है कि जो पहला पद है उसका अंतिम वर्ण व्यंजन हो और स्वर हो, इस वजह से जो विविधता है उसकी वजह से यहाँ पे ऐसा लिखा गया है पदों में। विसर्ग के साथ जब स्वर जुड़ते हैं तो विसर्ग संधि में आएंगे और विसर्ग के साथ जब व्यंजन भी जुड़ेंगे तो वो भी विसर्ग संधि के अंतर्गत आएंगे। ठीक बात है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्वर संधि को समझेंगे। तो स्वर संधि का सबसे पहला प्रकार जो हमारे सामने है स्वर संधि, इसके अंतर्गत आप देखेंगे कि स्वर संधि के भी कुछ भेद हैं, यानी प्रकार हैं। स्वर संधि की परिभाषा बोलिए, कैसे बताएंगे आप? स्वर के साथ स्वर का मेल होने से जो विकार होता है वह स्वर संधि कहलाता है। कितनी सरल परिभाषा है। स्वर के साथ जब भी कोई स्वर मिलता है तो एक नया विकार जन्म लेता है और इसी को हम स्वर संधि कहते हैं। ठीक है, अब स्वर संधि के भेद समझिए। सबसे पहली स्वर संधि है दीर्घ स्वर संधि। ध्यान दीजिएगा, क्या ये दीर्घ स्वर सुन के आपको कुछ स्वर याद नहीं आ रहे हैं? जैसे एक हमने छोटी ई पढ़ा है और एक बड़ी ई पढ़ा है, तो दीर्घ में बड़ी ई आना चाहिए कि छोटी ई? आपका जवाब सही है, बड़ी ई ही आना चाहिए। गुण स्वर संधि, फिर है वृद्धि स्वर संधि, फिर है यण स्वर संधि, फिर है अयादि स्वर संधि। ठीक है, अब एक काम करते हैं, एक एक करके इन सारे प्रकारों को बहुत अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दीर्घ स्वर संधि की। क्या होता है दीर्घ स्वर संधि में? तो यहाँ पे हमें सबसे पहले बताया है क यहाँ पे डला है क्रमांक, इसका मतलब है कि कुछ स्थितियाँ बनती हैं इसमें। तो पहली स्थिति को आप ध्यान में रखेंगे। अगर आपके पास में एक नोटबुक और पेन नहीं है तो कृपया आप ले लीजिएगा वीडियो को पॉज करके, क्योंकि नोटबुक होना बहुत ज़रूरी है इस स्थिति में। ध्यान से समझिएगा, ये पहली स्थिति है दीर्घ स्वर संधि की, जिसमें छोटा अ छोटे अ के साथ मिलता है और बड़ा आ बना लेता है। उदाहरण के लिए जैसे एक शब्द है धर्म, धर्म बोलिए, धर्म। तो जब आप धर्म बोलते हैं तो म का उच्चारण अंत में अ होता है, म अ निकला। अर्थ बोलिए, अर्थ, थ, थ में अ है, तो दोनों तरफ छोटे छोटे अ थे। अभी आपस में मिल गए तो इन्होंने क्या बना दिया? इन्होंने बना दिया धर्मार्थ, है ना। तो पहला पद क्या है? धर्म, इसका अंतिम स्वर है अ। दूसरा पद क्या है? अर्थ, इसका प्रथम स्वर है अ। तो दोनों अ आपस में मिल गए और इन्होंने क्या बना दिया? धर्मार्थ बना दिया। यहाँ पर हाईलाइटर से नहीं, मुझे पेन से समझाना चाहिए ताकि चीज़ें और अच्छे से आपको समझ में आए। ठीक है, ऐसे ही करते हैं। अब पहला पद है परम, दूसरा है अर्थ। तो म में भी अ है और यहाँ पे भी अ है, ये दोनों अ आपस में मिल गए और इन्होंने बना दिया बड़ा आ। तो ये हो गया परमार्थ। स्पष्ट है। इसके बाद में वेद, द, वेद, द में अ है, अंत में भी अ है, ये दोनों अ आपस में मिल गए और इन्होंने बना दिया बड़ा आ। तो ये हो गया क्या? वेदांत।
एक, बोलिए एक, क में अ है और एक अ यह है, ये दोनों अ आपस में मिल गए और इन दोनों अ ने आपस में मिलके ये बड़ा वाला आ बना दिया और ये हो गया एकांगी। एक अंगी मतलब एकांगी। तो इस तरह से ये दीर्घ स्वर संधि की पहली स्थिति है जिसमें दो छोटे अ मिलके एक बड़ा आ बना रहे हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दूसरी स्थिति की। दूसरी स्थिति क्या है? एक अ है, एक आ है, दोनों आपस में मिलते हैं और बड़ा आ बना रहे हैं। जैसे धर्म और आत्मा आपस में मिलके बना देते हैं क्या? धर्मात्मा। ठीक वैसे ही जैसे सत्य और आनंद आपस में मिलके बना दिया इन्होंने क्या? सत्यानंद। तो चाहे छोटे अ में छोटा अ मिले या छोटे अ में बड़ा आ मिले, दोनों ही परिस्थितियों में जो है बड़ा आ बन रहा है। एक और उदाहरण है जैसे परम और आनंद, तो म में भी अ है और आनंद में आ है, छोटा अ और बड़ा आ मिलके बना रहे हैं परमानंद। ऐसा ही एक और उदाहरण है देव आलय, देव में व में अ है और आलय में आ है, अ और आ मिलके बना रहे हैं क्या? देवालय। पुस्तक आलय पुस्तकालय, हिम आलय हिमालय, इस तरह से। अब इसी पहली स्थिति में एक और स्थिति है, बड़ा आ और छोटा अ, ये जब आपस में मिलते हैं तो भी ये जो विकार उत्पन्न होता है वो आम के आ का ही है, यानी बड़े आ का है। देखिए जैसे यहाँ पे उदाहरण दिया है विद्या, विद्या में या है, या में आप देखेंगे आ आ निकल रहा है, या बोलिए विद्या, या इसमें आ आ रहा है, और अर्थी, अर्थी में अ है, तो बड़े आ और छोटे अ ने मिल करके बनाया विद्यार्थी। अर्थी मतलब जो विद्या को ग्रहण करने वाला, यानी आर्थ करने वाला, तो विद्यार्थी मतलब जो विद्या को ग्रहण करेगा, तो विद्यार्थी इस तरह से बन गया। एक शब्द है रेखा और दूसरा शब्द है अंश। तो रेखा जब हम कहते हैं तो खा में बड़े आ का उच्चारण होता है और अंश में अ का उच्चारण होता है, तो आ और अ मिलके यहाँ पे पुनः बना देते हैं क्या? रेखांश। इसके अलावा परीक्षा, तो जो परीक्षा है इसमें क्षा है, क्षा बोलिए परीक्षा, तो आ निकला, अंत में अ है, तो ये आ और अ मिलके बना रहे हैं परीक्षांत। ठीक वैसे ही जैसे दीक्षा और अंत मिलके बना देते हैं दीक्षांत। इसी में पहली ही स्थिति में अगला भाग ये है, दो बड़े आ मिलके क्या बनाते हैं? दो बड़े आ मिलके एक बड़ा आ बनाएंगे। जैसे विद्या और आलय, दोनों में ही आ आ आ रहा है। विद्या प्रथम पद है, इसका अंतिम जो स्वर है वो आ है। आलय दूसरा पद है, इसका जो प्रथम स्वर है वो आ है। दोनों आ आपस में मिलके बनाते हैं क्या? विद्यालय। ठीक वैसे ही जैसे विद्या और आनंद आपस में मिलके बना देंगे विद्यानंद। श्रद्धा और आलू हो जाएगा श्रद्धालु, कृपा आलू हो जाएगा कृपालु, इस तरह से।
अब दीर्घ स्वर संधि में हमने पहला भाग जो है वो इस तरह से देखा कि अ के साथ यदि छोटा अ मिले तो वो बड़ा आ बनाते हैं, बड़े आ के साथ अगर छोटा अ मिले तो वो आ बनाएंगे बड़ा वाला, छोटे अ के साथ बड़ा वाला आ मिले तो भी वो बड़ा वाला आ ही बनाएंगे। और अंतिम भाग में हमने देखा कि दो बड़े आ मिलकर के भी बड़ा आ ही बना रहे हैं। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हम इसे दीर्घ स्वर संधि क्यों कह रहे हैं, क्योंकि दो स्वरों के किसी भी तरह से मिलने पर, मिलाप होने पर जो विकार उत्पन्न हो रहा है वो दीर्घ है। इसके बाद में दीर्घ स्वर संधि में अगर अ के बाद आगे बढ़ें तो अब हमारे सामने ई आएगा। तो ई की बात करेंगे, ये इसका ख प्रकार है यानी दूसरा प्रकार है। अब आप इसमें भी इसी तरह से देखिए, छोटी ई और छोटी ई आपस में अगर मिल जाए तो ये बड़ी ई का ही निर्माण करेगी, बड़ी ई की ही ध्वनि यहाँ से प्रकट होने वाली है। जैसे कवि, कवि में जब आप वी बोलते हैं तो छोटा ई निकलता है, वी, ई निकला, छोटा ई निकला, और इंद्र, इंद्र में बड़ा ई है। ये दोनों आपस में मिले और इन्होंने बना दिया कवींद्र। जैसे रवि और इंद्र मिलके बन गए रविंद्र, मुनि और इंद्र मिलके बन गए मुनींद्र। तो आपको समझ में आया कि छोटी ई और छोटी ई मिलकर के बड़ी ई बनाते हैं। वहीं पर इसी स्थिति में अगर छोटी ई बड़ी ई के साथ मिल जाए तो भी बड़ी ई ही बनेगा। जैसे परी और ईक्षा आपस में दोनों शब्द मिल रहे हैं, परी में छोटी ई है और ईक्षा में बड़ा ई है, ये आपस में मिलके क्या बना रहे हैं, परीक्षा, यानी बड़ी ई बन गया। कपि और ईश्वर आपस में मिलके क्या बना रहे हैं, कपीश्वर। हरि और ईश आपस में मिल जाएंगे तो बन जाएगा हरीश। मुनि और ईश मिलकर बनाएंगे मुनीश। इस तरह से। इसके बाद में अगर क्या होगा, बड़ी ई छोटी ई के साथ में मिले तो भी इसमें बड़ी ई ही बनेगा। कैसे? जैसे आप देखें, योगी और इंद्र आपस में मिलके बना रहे हैं योगींद्र, और मही और इंद्र मिलके बनाएंगे महींद्र। शाची और इंद्र मिलके बन जाएगा शचींद्र, और नारी और इंद्र मिलके बनेगा नारींद्र। बड़ी ई और बड़ी ई आपस में मिलेंगे तो भी बड़ी ई ही बनेगा। जैसे रजनी और ईश मिलके हो जाएगा रजनीश, नदी और ईश मिलके हो गया नदीश, सती और ईश मिलके बन गया सतीश, लक्ष्मी और ईश मिलके बन गया लक्ष्मीश। तो स्पष्ट है कि यहाँ पर इस भाग में भी हमें जो है दो स्वरों के मिलने पर जो विकार उत्पन्न हो रहा है वह दीर्घ है, इसलिए यह भी दीर्घ स्वर संधि के अंतर्गत आ रही है स्थिति। इसके बाद में हमारे पास तीसरी स्थिति है जिसमें छोटा ऊ छोटे ऊ से मिलके बड़ा ऊ बनाता है। ठीक है, जैसे सु और उक्ति आपस में मिलके बनाएंगे सूक्ति, लघु और उत्तर मिलके बनाएगा लघुत्तर, गुरु और उपदेश हो जाएगा गुरुपदेश, भानु और उदय हो जाएगा भानुदय। आप देख रहे हैं छोटे ऊ ने छोटे ऊ के साथ मिलके बड़ा ऊ बनाया। इसी तरह से छोटा ऊ बड़े ऊ के साथ मिलके भी बड़ा ऊ ही बनाएगा। जैसे सिंधु और ऊर्मी हो जाएगा सिंधुर्मी, मधु और ऊष्मा हो जाएगा मधुष्मा, सिंधु ऊर्जा हो जाएगा सिंधुर्जा और लघु उर्मी हो जाएगा लघुर्मी। उसी प्रकार बड़े ऊ के साथ छोटा ऊ मिलके भी बड़ा ऊ ही बनाएगा। जैसे वधु और उत्सव हो जाएगा वधु उत्सव, वधु और उल्लेख हो जाएगा वधु लेख, और वधु और उपकार हो जाएगा वधु उपकार, और भू और उत्सर्ग हो जाएगा भूत्सर्ग। इस तरह से क्या होगा यदि दो बड़े ऊ आपस में मिल जाएं? वही होगा, वो भी मिलके बड़ा ऊ ही बनाएंगे। जैसे भू और ऊर्जा बना देंगे भूर्जा, भू और ऊर्ध्व हो जाएगा भूर्ध्व, सरयू और ऊर्मी हो जाएगा सरयूर्मी। इस तरह से, ठीक है। ये थी स्वर संधि में इसके प्रकार जो हमने देखे यहाँ पे अलग अलग स्थितियाँ, ठीक है। अब अगली जो संधि हमारे सामने है स्वर संधि में ही आएगी, वो है गुण स्वर संधि। आपको याद तो है हम अभी स्वर संधि पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत इसके पांच प्रकार हैं, एक दीर्घ, एक गुण, एक वृद्धि, एक यण और एक अयादि। अभी हमने दीर्घ पढ़ी, जैसा नाम था वैसा ही काम था, दीर्घ स्वर बन रहा था, इसलिए इसका नाम दीर्घ स्वर संधि है। अब जो दूसरा प्रकार हम देखने जा रहे हैं वो है गुण संधि, गुण स्वर संधि। यहाँ पे नाम से स्पष्ट हो रहा है कि कोई ना कोई गुण प्रदर्शित कर रही है। अब गुण क्या है इसमें देखिए, जब अ से अ मिला तो उसने आ बनाया था, तो हमने दीर्घ कह दिया। लेकिन अब ऐसा भी तो हो सकता है कि एक स्वर उसके भिन्न स्वर से मिले, यानी अ अ से नहीं मिलेगा, अ मिलेगा ई से। आप इसको इस तरह से देख लीजिए कि ये सारे स्वर एक दूसरे से मित्रता कर रहे हैं और कुछ ना कुछ देते हैं। तो जब अ अ से मिला तो उसने बड़ा आ दिया, जब अ ई से मिला तो क्या देगा, अ ई से मिलके बनाता है ए। तो आप यहाँ पे समझ जाइए कि ये तो गुण ही हो गया। ये गुण हुआ ना कि एक स्वर दूसरे स्वर से मिल रहा है और एक तीसरा ही वहाँ पे जो है व्यंजन पैदा हो रहा है, तो यहाँ पे ये इसका गुण कहलाएगा, इसलिए ये गुण स्वर संधि है। चूंकि स्वर आपस में मिल रहे हैं, व्यंजन नहीं मिल रहे, इसलिए ये स्वर संधि है। तो ये है गुण स्वर संधि। तो पहली स्थिति कि छोटा अ छोटी ई से मिलेगा तो छोटा ए बनाएगा। जैसे नर और इंद्र आपस में मिलेंगे तो नर में अ है, नर र अ आया, इंद्र में ई है तो अ और ई मिलके हो जाएगा नर और इंद्र मिलके हो जाएगा नरेंद्र, तो ए बन गया। ठीक वैसे ही जैसे ईश्वर और इच्छा हो जाएगा ईश्वरेच्छा, तो ये अ और ई मिलके ए बन जाता है।
सुर और इंद्र मिलके हो जाएगा सुरेंद्र, गज और इंद्र मिलके हो जाएगा गजेंद्र, देव और इंद्र मिलके बना देंगे देवेंद्र, और स्व इच्छा हो जाएगी स्वेच्छा। तो ये क्या है? गुण स्वर संधि के उदाहरण है। ये तो पहली स्थिति का पहला भाग हो गया। दूसरे भाग में अ बड़ी ई से मिलेगा तो क्या बनाएगा? तो भी ये ए ही बनाएगा। सुर ईश सुरेश, सुरेश, लोक ईश लोकेश, परमेश्वर परमेश्वर, देव ईश देवेश, इस तरह से। अगर बड़ा आ छोटी ई से मिलेगा तो क्या बनाएगा? तो भी छोटा ए ही बनाएगा। महा इंद्र महेंद्र, यथा इच्छा यथेच्छा, रमा इंद्र रमेंद्र, यथा ईष्ट यथेष्ट, इस तरह से। तो आप इसमें देख रहे हैं कि गुण तो प्रकट कर रही है ये संधि, स्वर संधि, लेकिन यहाँ पे छोटा ए ही बना है, बड़ा ए नहीं बना, ठीक। इसके बाद में अगर बड़ा आ बड़ी ई से मिले तब क्या बड़ा ए बनेगा? नहीं बनेगा। बड़ा आ बड़ी ई से भी मिलेगा तो भी छोटा ए ही बनेगा। जैसे उमा और ईश मिलके बना देंगे उमेश, राका और ईश मिलके बना देंगे राकेश, लंका और ईश मिलके बना देंगे लंकेश, रमा और ईश मिलके बना देंगे रमेश, इस तरह से। उसके बाद में क्या होगा? अगर अ अब ई को छोड़ के छोटी और बड़ी ई से तो दोस्ती हो गई, अब छोटे ऊ से और बड़े ऊ से दोस्ती करे तो क्या होगा? तो अ अगर ऊ से मिलेगा तो ओ बना देगा, लेकिन ये ओ छोटा है, औ नहीं है, है ना, इसमें छोटा ही बन रहा है। गुण यही है कि छोटा बनाएगा लेकिन अलग बनाएगा। तो अ और उ मिलके ओ बनाएगा। तो जैसे ज्ञान में अ है, उपदेश में उ है, आपस में मिलके बन गया ज्ञानोपदेश। सूर्य है, उदय है, आपस में मिलके बन गया सूर्योदय। चंद्र उदय, चंद्रोदय, भाग्य उदय, भाग्योदय हो जाएगा। अगर छोटा अ बड़े ऊ से मिल जाए तो क्या होगा? क्या ये बड़ा ओ बनाएगा? नहीं, तब भी ये छोटा ओ ही बनाएगा। जैसे जल उर्मी आपस में मिल जाएंगे, हो जाएगा जलोर्मी। सूर्य ऊष्मा आपस में मिल जाएंगे, बन जाएगा सूर्योष्मा, इस तरह से। अच्छा बताइए, अगर बड़ा आ छोटे ऊ से मिल जाए तब क्या होगा? वही होगा, छोटा ओ बनेगा। जैसे महा उत्सव महोत्सव, गंगा उदक गंगोदक, इस तरह से। अच्छा अगर बड़ा आ और बड़ा ऊ मिल जाए तो क्या होगा? क्या बड़ा औ बनेगा? नहीं, तब भी छोटा ओ ही बनेगा। गंगा और ऊर्मी मिलके बना देंगे गंगोर्मी, महाऊर्मी मिल जाएगा तो बन जाएगा महोर्मी, इस तरह से। अच्छा बताइए, अगर अ र से मिले ऋषि वाले तो क्या होगा? तो र बनेगा अ के साथ, लेकिन र जो है वो आधा होगा, उसमें स्वर नहीं होगा। जैसे अर, सप्त ऋषि हो जाएगा सप्तर्षि, देव ऋषि हो जाएगा देवर्षि, ब्रह्म ऋषि हो जाएगा ब्रह्मर्षि और राज ऋषि हो जाएगा राजर्षि, इस तरह से।
अगर बड़ा आ मिले तब क्या होगा? तब भी यही होगा। जैसे वर्षा और ऋतु आपस में मिलके बना देंगे वर्षा ऋतु, महर्षि बना देंगे महर्षि, इस तरह से। ठीक, एक बात जो यहाँ पे ध्यान देने वाली है वो ये है कि अ और आ के बाद ह्रस्व या दीर्घ ई, उ या ऋषि आने पर क्रमशः छोटा ए, छोटा ओ और अर के रूप में दिखाई देता है। यही चीज़ें अभी हमने यहाँ पे समझी। ठीक, अब हमने दीर्घ स्वर संधि पढ़ ली, गुण स्वर संधि पढ़ ली, लेकिन गुण स्वर संधि में हमने ये पढ़ा कि छोटा ए बना, छोटा ओ बना और अर बना। अब वृद्धि में क्या होता है? वृद्धि स्वर संधि क्या है? वृद्धि स्वर संधि में ये होगा कि बड़ा ए बनेगा, बड़ा औ बनेगा, इस तरह से। जैसे क्या होगा अगर अ ए के साथ मिल जाए, अ ए के साथ मिल जाए तो क्या होगा? तो बड़ा ए बनेगा। जैसे एक और एक मिलके हो जाएगा एकाएक, लोक और ऐषणा मिलके हो जाएगा लोकेशना, लोकैषणा, जीव और ऐषण मिलके बना देंगे जीवैषण, हित और ऐशी मिलके बना देंगे हितैषी। अ और ए मिलके भी बड़ा ऐ बनाएंगे। जैसे एक ऐश्वर्य मिलके बना देगा एक ऐश्वर, जन और ऐश्वर्य मिलके बना देगा जनैश्वर्य। इसके बाद में परम ऐश्वर्य मिलके बना देगा परमैश्वर्य और मत एक के मिलके बना देंगे मतैक्य, इस तरह से। अगर बड़े आ में बड़ा ए मिल जाए तो क्या होगा? तो भी बड़ा ए ही बनेगा। जैसे महा ऐश्वर्य हो जाएगा महेश्वर्य और माता ऐश्वर्य हो जाएगा माता ऐश्वर्य, इस तरह से। वहीं पर इसका अगला भाग है वृद्धि संधि का। अगर अ ओ के साथ मिल जाए तो क्या बनाएगा? तो ये बड़ा औ बनाएगा। जल ओध हो जाएगा जलौध, घृत ओदन हो जाएगा घृतौदन, मधुर ओधन हो जाएगा मधुरौधन, परम ओज हो जाएगा परमौज, इस तरह से। अ और औ मिलके औ बनाते हैं। जैसे परम औषध यानी परमौषध, वन औषधि यानी वनौषधि। आ और ओ मिलके बनाएंगे औ यानी महाओज महौज, परम ओजस्वी परमौजस्वी, गंगा ओध गंगौध, महाओजस्वी महोजस्वी, इस तरह से। अगर आ और औ दोनों बड़े वाले मिले तो भी बड़ा औ ही बनेगा। जैसे महा औदार्य तो महोदार्य, महा औषध यानी महौषध, इस तरह से। ध्यान ये रखना है कि अ के बाद या आ के बाद ए या बड़ा ऐ आता है, ओ औ आता है, तो ये क्रमशः बड़ा ए की ध्वनियाँ और बड़े औ की ध्वनियाँ वर्ण जो है यहाँ पे बन जाती है, इस तरह से प्रकट करेंगे। अब हमने तीन स्वर संधि को पढ़ लिया, दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि और वृद्धि स्वर संधि। अब हम बात करेंगे यण संधि की। नाम थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि ये यण स्वर संधि को आखिर ऐसा नाम क्यों दिया गया। ऐसा नाम इसीलिए दिया गया है क्योंकि यहाँ पर आपस में जो वर्ण मिलेंगे, जो व्यंजन मिलेंगे, वो य बनाते हैं, इसलिए इसका नाम यण रख दिया। जैसे यदि छोटी ई या बड़ी ई के बाद में छोटी ई या बड़ी ई आ गया तो इसको छोड़कर कोई दूसरा स्वर स्वर अगर यहाँ पे आ जाए तो ये ई और ई का य हो जाएगा। उदाहरण से समझिए, जैसे दो शब्द लिखे हैं यदि और अपि। अब सोचिए, यदि में छोटा ई है और अपि में अ है, तो छोटी ई के बाद में बड़ा ई नहीं आया, अ आ गया, ई के साथ में अ आ गया, दूसरा स्वर आ गया, तो दूसरा स्वर आ जाने की वजह से ये जो है य बन जाएगा। तो यदि और अपि मिलके बन जाएगा यद्यपि। ठीक वैसे ही जैसे कि इति और आदि ये आपस में मिल जाएंगे तो ये य बना देगा और हो जाएगा इत्यादि। नदी और आगमन हो जाएगा नद्यागमन, नी और ऊन हो जाएगा न्यून, अति आचार हो जाएगा अत्याचार, देवी आलय हो जाएगा देव्यालय और प्रति एक हो जाएगा प्रत्येक, देवी अर्पण मतलब दैव्य अर्पण। इस तरह से। तो हमने यण नाम क्यों रखा ये समझ में आया, क्योंकि देखिए ई जब मिल रहा है दूसरे स्वर से तो वहां पे उसके दूसरे स्वर से मिलने की वजह से जो विकार उत्पन्न हो रहा है वो य हो रहा है, इसीलिए यहाँ पे हमने इसे कहा है कि ये यण स्वर संधि है। ठीक है, दूसरी स्थिति इसकी ये है कि अगर उ के बाद में छोटा उ या बड़ा उ कोई भी हो, इसके बाद में अगर दोनों उ को छोड़ के कोई दूसरा स्वर आ जाए तो ये उ का हो जाएगा व। उ का क्या हो जाएगा? व हो जाएगा। सोचिए, छोटा उ है या बड़ा उ है, उसके सामने अगर छोटे उ बड़े उ को छोड़ के यानी खुद को छोड़ के कोई भी स्वर आए तो वो उसको बना देंगे व। व भी कैसा? आधा व, यानी ऐसा व जिसमें स्वर जुड़ा हुआ नहीं है, हलंत लगा हुआ है। जैसे सु अल्प, सु समय छोटे उ की मात्रा है तो छोटा उ आया, अल्प में अ है, अ आप जानते हैं उ नहीं है, तो उ के बाद दूसरा स्वर आ गया, अ आ गया, तो अब क्या बनाएंगे? आधा व बनाएंगे, तो ये हो गया स्वल्प। इस तरह से जैसे अनु अय हो जाएगा अन्वय, मनुअंतर हो जाएगा मनवंतर, अन्वेषण हो जाएगा अन्वेषण, मधु अरि हो जाएगा मधुवरी और वधु आगमन हो जाएगा वधवा गमन। इस तरह से। अब यदि ऋषि के बाद कोई भी स्वर आ जाए जो ऋषि ना हो तो ऋषि का र हो जाएगा। जैसे मातृ आनंद हो जाएगा मात्रानंद, मातृ आदेश हो जाएगा मात्रादेश और पितृ आदेश हो जाएगा पितरादेश। इस तरह से पितृ आनंद पितरानंद हो जाएगा। तो ह्रस्व या दीर्घ ई उ ऋषि के पश्चात यदि कोई असमान स्वर आ जाए तो वो य व और र हो जाता है, इसलिए इसे यण स्वर संधि कहते हैं।
स्वर संधि के चार प्रकार हमने देखे, स्वर दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि और यण स्वर संधि। अब हम बात करेंगे अयादि संधि की। अयादि क्यों कह रहे हैं इसे? क्योंकि इसमें अय आ जाता है जब भी कोई स्वर आपस में मिलते हैं। कौन कौन? देखिए, जब हमने दीर्घ स्वर संधि पढ़ी थी तो हमने अ की दोस्ती देखी थी सबके साथ में, अ के साथ में। जब हमने वृद्धि स्वर संधि पढ़ी, उसके पहले हमने जब गुण स्वर संधि पढ़ी तो उसमें हमने अ की दोस्ती देखी ई के साथ में, ए के साथ में। जब हमने वृद्धि स्वर संधि पढ़ी तो उसमें हमने क्या देखा, वृद्धि में अ के बाद में फिर ई ने दोस्ती करना शुरू किया, ई लोगों से मिला, फिर अ मिल गए, ई मिल गया तो बचा उ, उसको हमने काय में देख लिया, चौथे प्रकार यानी यण स्वर संधि में देख लिया। अब हम बात कर रहे हैं अयादि संधि की। अब इसमें ए की बारी है, अ हो गया, ई हो गया, उ हो गया, अब ए की बारी आएगी। तो ए के बाद अगर कोई दूसरा स्वर आ जाता है, ए अब सबसे दोस्ती करेगा, तो ए की जगह आप उसमें अय लिख देंगे। जैसे ने में ए है और अन में अ है। अब ने में जो ए है, ए के बाद अ आ गया तो ये हो जाएगा अय, यानी ये हो जाएगा ने और अन मिलके बना देंगे नयन, शे और अन मिलके बना देंगे शयन, च चे और अन मिलके बना देंगे चयन। ठीक वैसे जैसे जे और अंत मिलके बना देते हैं जयंत। तो इसलिए इसे अयादि संधि कहा गया। अब देखिए, अगर बड़े ए के बाद कोई दूसरा स्वर आ जाए तो वो आय हो जाएगा, छोटे ए के बाद कोई दूसरा स्वर आए तो अय होगा, बड़े ए के बाद कोई दूसरा स्वर आए तो वो आय हो जाएगा। जैसे नय अक नायक, गए अक गायक। सोचिए, कोई आपसे कहे गायक शब्द का संधि विच्छेद करो, तो गायक का संधि विच्छेद कैसे करेंगे आप? गए अक नहीं है वो, वो है गए अक यानी गायक, नय इका यानी नायिका, और गई इका मतलब गायिका। इस तरह से। यदि ओ के बाद, अभी ओ भी आएगा, ओ के बाद अगर अन्य स्वर हो तो वो अव हो जाएगा। ये भी अयादि संधि का ही हिस्सा है, ध्यान दीजिए। जैसे पो और अन आपस में मिलके बनाएंगे पवन। पवन को देख के आप सोच भी नहीं सकते कि इसका संधि विच्छेद पो और अन के रूप में होगा। पो और अन आपस में मिलके पवन बनाते हैं, याद रखिएगा। ठीक वैसे जैसे हो और अन मिलके हवन बनाते हैं और भो और अन मिलके भवन बनाते हैं। ठीक है, यदि बड़े औ के बाद यानी औ के बाद अन्य स्वर आ जाए तो आव हो जाएगा। जैसे पौ अक पावक, भौ उक भावुक। ठीक है, तो ये कुछ शब्द हैं जो हम रोज़ अपनी दिनचर्या में लोगों से मिलते समय, अपनी बातचीत के दौरान, प्रश्न पत्र में उत्तर लिखते समय उपयोग में लाते हैं, लेकिन इनका संधि विच्छेद शायद हमें पता नहीं था, जो अभी आपको पता चल गया होगा। ठीक है, तो अब हमने स्वर संधि के पूरे प्रकार पढ़ लिए। हम संधि के प्रकार पढ़ रहे हैं जिसमें तीन प्रकार थे, एक था स्वर संधि, एक था व्यंजन संधि और एक और संधि है, उसको भी अभी हम देखेंगे। तो अभी हम स्वर संधि को समाप्त करके अब हम व्यंजन संधि पर आ गए हैं। ठीक है, अब व्यंजनों को समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। व्यंजन के बाद व्यंजन या स्वर अगर आ जाए तो जो भी परिवर्तन होगा उसे हम व्यंजन संधि के अंतर्गत रखेंगे।
चाहे व्यंजन व्यंजन से मिले, व्यंजन स्वर से मिले, स्वर व्यंजन से मिले, तीनों स्थितियों में व्यंजन संधि ही सामने हमारे आएगी। ठीक है, तो व्यंजन संधि की ये जो तीन तीनों स्थितियां हैं और इसके जो अलग-अलग प्रकार हैं उनको हम समझ लेते हैं, अभी समझ लेते हैं बड़ी सरलता से। बस जैसा मैंने आपसे कहा था नोट करके रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो रटने वाली आ जाती हैं, यानी याद रखने वाली आ जाती है। हालांकि इनको भी समझना ही पड़ता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत हमें रटने की आवश्यकता यहाँ पे पड़ेगी, चूंकि ये भाषा के अंतर्गत आने वाला व्याकरण का हिस्सा है। अब देखिए लिखा है पहली स्थिति में यदि क च ट त प के बाद कोई स्वर आ जाए। अब ये क च ट त प को याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको बारह खड़ी याद है तो आप जानते हैं कि क च ट त प जो है ये पांच लाइन की शुरुआत इन पांच व्यंजनों से होती है। पहले क वाली लाइन आती है, क ख ग घ, फिर च छ ज झ, फिर ट ठ ड ढ, फिर त थ ध ध और फिर प प भ भ, इस तरह से। तो यदि क च ट त प के बाद कोई स्वर आ गया, किसी भी वर्ग का कौन सा स्वर आ गया, तीसरा स्वर आ गया, चौथा वर्ण आ गया, या फिर आ गया य र ल व ह, कोई भी, तो वो कचटतप का क्रमशः ग ज ड द ब हो जाएगा। कैसे हो गया ये, इसको भी अगर आप ध्यान देंगे तो रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सोच के देखिए, मैं आपको बताता हूँ। जैसे यहाँ पे एक उदाहरण है, लिखा हुआ है दिख अंबर, क के बाद में अ आ गया, ठीक है। अब क वाली लाइन में बताइए कि क का तीसरा वर्ग कौन सा है, क ख ग, आप बोलेंगे ग है, तो कुछ नहीं करना है, तीसरे वर्ग को लिख देना है। क की जगह तीसरा वर्ग यानी ग आ जाएगा, तो दिक अंबर का हो गया दिगंबर। ठीक वैसे ही जैसे लिखा है जगत ईश, दोनों को जोड़ना है, तो बताइए जगत में त है, त के बाद ई आ गया, ठीक है। अब त वाली लाइन बोलिए, तीसरा वर्ग कौन सा आएगा, त थ द, द आया, तो बिल्कुल आपको वहां पे त की जगह द लिखना है, जगदीश, इस तरह से, है ना, बहुत सरल। जैसे सत गति, त के बाद में ग आ गया, दूसरा स्वर आ गया, अब त वाली लाइन पड़ी है, उसमें तीसरा वर्ग कौन सा है, त थ द, तो सतगति को आपको लिखना है सदगति, द आ जाएगा वहां पे त की जगह पे, है ना सरल। ठीक वैसे ही जैसे षट ऋतु षड ऋतु हो जाएगा, अच अंत अजंत हो जाएगा और अप ज अब्ज हो जाएगा, बिल्कुल ऐसे काम करेगा। ठीक है, कोई भी चीज़ अगर हम समझ लेते हैं तो फिर वो हमें रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन जो समझ है, जो हमने जिसका उपयोग किया है कि कौन सी समझ का प्रयोग कहाँ पे हो रहा है, उसको हमें ज़रूर याद रखने की ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद में जो दूसरा हिस्सा है इसका, उसमें फिर क्या कहा है कि अब यदि कचटतप के बाद में किसी भी वर्ग का पांचवा वर्ण हो, जैसे क च ट त प अपने वर्ग के पांचवें वर्ण में बदल जाएंगे। उदाहरण से बहुत अच्छे समझ में आ जाती हैं चीज़ें, इसलिए हमें उदाहरण दिए जाते हैं, भले परिभाषा से ना आए। जैसे उत और नति, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, त के बाद में न आ गया, अब त वाली लाइन पढ़िए और बताइए कि पांचवा वर्ण कौन सा आएगा। त वाली लाइन पढ़िए, त थ द ध न, न आया तो यहाँ पे ये न हो जाएगा उन्नति, उन्नति बन जाएगा उन्नति। जैसे वाकमय दिया है, वाकमय। अब क वाली लाइन पढ़िए और मुझे बताइए कि क वाली लाइन में पांचवा वर्ग कौन सा है। क, ख, ग, घ, अंग। अंग आएगा तो ये बिल्कुल अंग ही बनेगा और ये हो जाएगा वांगमय। ठीक है, जब हम अंग बोलते हैं ना तो उसमें ना तो अ होता है और ना ही ग होता है। वो दरअसल अंगा बोलते समय अ और ग के बीच की जो ध्वनि है वो वाला जो वो जो ध्वनि है उसको प्रकट करता है ये निशान ट डमरू का और उसके बगल में छोटी सी बिंदी, ये वो है। तो ना तो ये अ है और ग है, ये अंगा बोलते समय जो बीच में उत्पन्न हो रही ध्वनि छोटी सी वो है। तो ये हो गया वांगमय इस तरह से। फिर लिखा है षट मास। चलिए ठीक है, अब ट आ गया तो बताइए ट का पांचवा वर्ण कौन सा होगा? ट, ठ, ड, ढ, अण। बिल्कुल सही, तो यहाँ पे अण आ जाएगा और ये हो जाएगा षण्मास इस तरह से। जैसे जगतनाथ लिखा है तो जगत में त है, अब त वाला वर्ग बोलिए, त वाली लाइन बोलिए थोड़ा सा, त, थ, द, ध, न, न आ गया तो ये हो जाएगा जगन्नाथ। तत्मय हो जाएगा तन्मय और अपमय हो जाएगा अम्मय, क्योंकि प वाली लाइन में पांचवा वर्ण म है, प, फ, ब, भ, म, इस तरह से ये काम करेगा। ठीक है, अब इसके बाद में जो दूसरी स्थिति है इसके, इसमें भी दो भाग हैं। दूसरी स्थिति का पहला भाग क्या है? यदि म के बाद में क से लेकर म तक का कोई भी वर्ण आ जाए, फिर से सुनिएगा, यदि म के बाद में क से लेकर म तक का कोई भी वर्ण आ जाए तो म का जो उच्चारण है वो उस वर्ग के पांचवें वर्ण या अनुस्वार में बदल जाता है। जैसे समकल्प। ठीक, अब बताइए म के बाद क्या आया? कल्प आया। ठीक है, तो म के बाद क से लेके म तक के कोई भी आ जाएगा, जैसे क ही आ गया तो अब ये क्या हो जाएगा, उसके पांचवें वर्ण में बदल जाएगा जो आया है उसके। तो क वाली लाइन फिर से बोलिए और मुझे बताइए कि पांचवा वर्ण कौन सा आएगा। क, ख, ग, घ, अंग, तो ये हो जाएगा संकल्प। यहाँ पे संकल्प में जो अंग है वो अंग वाला है इस तरह से। जैसे समगति में भी संगति हो जाएगा, समचय में भी संजय हो जाएगा और समध्या में भी संध्या हो जाएगा। सम और ध्या मिलके बनाते हैं संध्या। ठीक है, इस तरह से मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। और इसी का जो दूसरा भाग है उसमें ये बताया है कि म के बाद में अगर य, र, ल, व, श, श, स, ह आ जाए तो म का यहाँ पे सीधे सीधे अनुस्वार हो जाएगा, जैसे कि समसार हो जाएगा संसार, और समरक्षक हो जाएगा संरक्षक, संहार हो जाएगा संहार, और संवाद हो जाएगा संवाद। सीधे सीधे हमने यहाँ पे अनुस्वार लगा दिया। अनुस्वार मतलब ऊपर जो बिंदी लगती है वो, जिसे हम अम की बिंदी कहते हैं, उसकी बात कर रहा हूँ। ठीक, सम्राट आप देखेंगे आधा रा बन गया, क्यों? क्योंकि म के बाद रा आ गया, और जैसे ही म के बाद रा आता है तो म का जो है वो तो म ही रहता है और र जो है चूंकि आधा है तो उसकी मात्रा लग जाएगी। जैसे सम में म है सम्राट।
साम्राज्य में भी साम्राज्य, आप समझ गए। इसके बाद में लिखा हुआ है त संबंधी नियम। अब त संबंधी नियम क्या है, इसको ध्यान से समझिए। सोच के देखिए, यदि आधा त है और उसके साथ में पूरा च आ जाए सामने, ये तो आपको याद ही रखना पड़ेगा। यदि आधा त है उसके साथ में पूरा च आ जाए तो पूरा च तो जैसा का वैसा ही रहेगा, लेकिन जो आधा त है वो आधा च में बदल जाएगा। जैसे उच्चारण हो जाएगा उच्चारण, शरत चंद्र हो जाएगा शरत चंद्र, और सतचित्त हो जाएगा सच्चित, सतचरित्र हो जाएगा सचरित्र, इस तरह से। तो क्या नियम था ये कि त के बाद में, आधे त के बाद में अगर च आ जाए तो आधा त भी आधे च में बदल जाएगा। ठीक वैसे ही जैसे आधे त के बाद अगर छ आ जाए तो भी जो आधा त है वो आधे च में बदल जाएगा और वो जाएगा छ। जैसे अच्छा में आधा च आता है और छ आ जाता है। जैसे सत छात्र में जाएगा सच्छात्र, उत्च्छेद में आ जाएगा उच्छेद, और तत्छाया में हो जाएगा तच्छाया, उत्छिन्न हो जाएगा उच्छिन्न, इस तरह से। अगर आधे त के बाद पूरा ज आ जाए तो आधा ज बदल जाएगा। जैसे सतजन हो जाएगा सज्जन, विपज्जाल हो जाएगा विपज्जाल, जगत जननी हो जाएगा जगत जननी, उज्ज्वल हो जाएगा उज्ज्वल, इस तरह से। तो यही नियम है जिसकी वजह से उज्ज्वल शब्द में दो आधे ज आ रहे हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद में अच्छा, इसका कारण क्या बताएंगे आप कि ये कौन सी संधि में हो रहा है, कौन सी संधि की वजह से हो रहा है? व्यंजन संधि की वजह से हो रहा है। ठीक, इसके बाद में अगर आधे त के बाद में ड डमरू का आ जाए तो क्या होगा? एक ड आधा हो जाएगा, जो आधा त है वो आधे ड में बदल जाएगा। जैसे उत डयन हो जाएगा उड्डयन, उत डीन हो जाएगा उड्डीन। ठीक इसी तरह से अगर आधे त के सामने पूरा ल आ जाए तो वो आधे ल में बदल जाएगा। जैसे तत्लीन हो जाएगा तल्लीन, उत्लेख हो जाएगा उल्लेख, उत्लास हो जाएगा उल्लास, उल्लंघन हो जाएगा उल्लंघन, इस तरह से। अब अगला नियम जो है वो ये कहता है कि त आधा हो और ह पूरा हो तो वो बन जाएगा दध, दध, ददवात का, और ध जो है धनुष का। जैसे उत ऋत यानी उद्धृत, उत हत यानी उद्धत, उत्हार यानी उद्धार, और पतहति यानी पद्धति, इस तरह से। फिर बोल रहा है कि त के बाद श आ जाए तो क्या होगा? फिर वही त आधे च में बदल जाएगा। जैसे तच्छिव हो जाएगा तच्छिव, उत्शिष्ट हो जाएगा उच्छिष्ट, सतशास्त्र हो जाएगा सच्छास्त्र, उत्श्वास हो जाएगा उच्छ्वास, इस तरह से। फिर इसके बाद में जो चौथा प्रकार है व्यंजन संधि का वो ये है कि यदि ऋषि के बाद, र के बाद और श षटकोण के बाद, ये तीनों अगर आधे हों, इसके बाद में अगर आधा ना आ जाए या इनके बीच में कोई स्वर आ जाए या क वर्ग आ जाए, प वर्ग आ जाए या य र ल व हो तो न का अणा हो जाएगा। जैसे प्र के बाद मान है तो वो प्रमाण हो जाएगा, न क्या बन गया, अणा में बदल गया। प्र के बाद नाम है तो प्रणाम हो गया, विशेष के बाद न है तो विशेषण हो गया, भर के बाद न है तो भरण हो गया, राम के बाद अयन है तो रामायण हो गया। सोचिए रामायण शब्द का संधि विच्छेद कैसे करेंगे? राम अरण, अयन, है ना, तो राम अयन, उससे मिलके बना है रामायण। भाष अन हो गया भाषण, ये आप याद रखेंगे। फिर ये कह रहा है कि यदि अ और आ को छोड़कर अन्य किसी स्वर के बाद स आ जाए तो उसका षटकोण वाला श हो जाता है, वो भी आधा। जैसे निषेध हो गया निषेध, अभिषेक हो गया अभिषेक, सु सुप्ति हो गया सुषुप्ति और सुसमा हो गया सुषमा, इस तरह से। ठीक वैसे ही जैसे अ, आ, ई, उ के बाद अगर छ आ जाए तो च का आगमन हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, ये स्वर है अ, आ, ई और उ, इसके बाद में क्या आ रहा है? छ छतरी का आ रहा है, वो भी कैसा आ रहा है? आधा हो रहा है। तो फिर क्या उसका हो जाएगा? आधा च बदल जाएगा वो। जैसे अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद, विच्छेद हो जाएगा विच्छेद, वृक्ष छाया हो जाएगा वृक्ष छाया, स्वच्छंद हो जाएगा स्वच्छंद, आच्छादन हो जाएगा आच्छादन, परिच्छेद हो जाएगा परिच्छेद, इस तरह से। इसके बाद ध्यान से समझिए, यदि आधे र से पहले ह्रस्व स्वर हो तथा र के बाद फिर र हो तो ह्रस्व का दीर्घ हो जाता है तथा र का लोप हो जाता है। जैसे निर्रस हो जाएगा नीरस और निर्रव हो जाएगा नीरव, ध्यान रखिएगा। इसके बाद में है विसर्ग संधि। अब इसमें ये संधि का अंतिम प्रकार है विसर्ग संधि, और मैं आपको बता दूं कि इसमें हमें पाँच से छः प्रकारों को समझना होगा, ठीक है। तो सबसे पहला प्रकार जो है वो क्या है? विसर्ग तो आप जानते हैं क्या होता है, दो बिंदियां जो लगती हैं, स्क्रीन पे दिख भी रहा है, है ना। तो विसर्ग के बाद यदि स्वर और व्यंजन आ जाए तो उसमें जो भी परिवर्तन होगा वो सब विसर्ग संधि के अंतर्गत ही आएगा। जैसे सबसे पहले लिखा है कि विसर्ग के पहले अगर अ है और विसर्ग के बाद अगर अ है तो किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह में से कोई वर्ण हो तो वो विसर्ग का ओ हो जाता है। यानी विसर्ग की जगह पे क्या आ जाएगा, वहां पे ओ आ जाएगा। जैसे कि यशः अभिलाषी, तो ये हो जाएगा यशोभिलाषी। पयः द हो जाएगा पयोद, अधः गति हो जाएगा अधोगति, रजः गुण बन जाएगा रजोगुण, तपः बल बन जाएगा तपोबल, मनः रथ हो जाएगा मनोरथ और वयः वृद्ध हो जाएगा वयोवृद्ध। एक और उदाहरण है जैसे कि मन और रथ, अभी मैंने आपको बताया तो क्या हो गया मनोरथ, वैसे ही मनः हर हो जाएगा मनोहर, इस तरह से। फिर आगे है यदि विसर्ग से पहले अ आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर आ जाए मान लीजिए, तो विसर्ग के बाद कोई स्वर किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण यानी यर ल व हो तो उसमें से कोई भी वर्ण हो तो उसका विसर्ग का र हो जाता है। जैसे निः आशा निराशा, दुह जन दुर्जन, निः धन निर्धन, दुह बल दुर्बल, निः उपाय निरुपाय, निः विकार निर्विकार, इस तरह से। यदि विसर्ग से पहले कोई स्वर हो तथा विसर्ग के बाद च, छ या श हो तो विसर्ग का श हो जाएगा। कौन सा वाला? षटकोण वाला नहीं, शक्कर वाला।
तब जैसे निश्चय निश्चय, निःशंक निशंक, इस तरह से। यदि विसर्ग के बाद क, त, म हो तो विसर्ग का स हो जाता है। जैसे नमहते बन जाता है नमस्ते, निसंतान निस्संतान, भाकर भास्कर, नमःकार नमस्कार, इस तरह से। यदि विसर्ग से पहले ई या उ हो तो विसर्ग के बाद क, ख, ढ, प, फ, इनमें से कोई भी वर्ण अगर आ जाए तो विसर्ग का षटकोण का श हो जाएगा, वो भी आधा। जैसे निकलंक बन जाएगा निष्कलंक, निःप्राण बन जाएगा निष्प्राण, दुष्कर्म बन जाएगा दुष्कर्म, धनु टंकार बन जाएगा धनुष टंकार, इस तरह से। और अंतिम छोटे छोटे दो नियम है कि यदि अ और आ हो तो विसर्ग के बाद अ आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर हो जाते हैं तो विसर्ग गायब हो जाएगा। जैसे अतः और एव, इसमें विसर्ग के बाद में ए आ गया तो अब यहाँ पे आपको विसर्ग गायब कर देना है, हो जाएगा अतएव, विसर्ग रहा ही नहीं। इसके बाद में यहाँ पे देखिए विसर्ग से पहले अगर ह्रस्व स्वर हो तो क्या होगा, उसके बाद में अगर र हो तो ह्रस्व का दीर्घ हो जाएगा और विसर्ग का लोप हो जाएगा। जैसे निही रस में नी में छोटी की मात्रा थी तो वो बड़ी की लग जाएगी, क्योंकि वो ह्रस्व था, अब वो दीर्घ हो गया, नी और विसर्ग हटा के सीधे रस लिखना है, जैसे नीरस, निही रस का हो गया नीरस, निहीरव का हो गया नीरव। अब कुछ बातें हैं जो संधि में हमें ध्यान रखनी चाहिए, ज़्यादा बातें नहीं है, थोड़ी बहुत बातें। जैसे कि एक बात आपको ये ध्यान रखनी है कि संधि के कितने भेद हैं, तीन भेद हैं। कौन-कौन से? स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। दूसरी बात जो ध्यान में रखनी है वो क्या है कि दो स्वरों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। तीसरी बात ध्यान में रखनी है कि स्वर संधि के पांच भेद हैं, कौन-कौन से? एक दीर्घ संधि पढ़ा हमने, फिर गुण संधि पढ़ा, फिर वृद्धि संधि पढ़ा, फिर यण संधि पढ़ा और अंत में अयादि संधि पढ़ा। विसर्ग के बाद अगर स्वर या व्यंजन आ जाए तो विसर्ग में जो विकार उत्पन्न होगा उसे हम विसर्ग संधि कहेंगे। अब आप मुझे बताइए, व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने पर जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहेंगे? उसे हम व्यंजन संधि कहकर पुकारेंगे। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो गया, अध्याय समझ में आया होगा, चीज़ें समझ में आई होगी। और यदि परीक्षा में अब ये प्रश्न पूछे गए तो आप एक बार और रिवीजन करेंगे और उसके बाद में अच्छा परिणाम प्राप्त करेंगे। इसी आशा के साथ में कि आप इस वीडियो की लिंक को ज़रूर अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ शेयर करेंगे, साझा करेंगे, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस जानकारी को, इस वीडियो को, इस अध्याय को समझ पाएँ। मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हम जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में।